हेलो एवरीवन, मैं हूं ईशा ठाकुर और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel go natural with Isha Thakur पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि आप घर पर कोलोंजी ऑयल कैसे बना सकते हैं। सबको पता है kalonji हमारे बालों की ग्रोथ के लिए सबसे फ़ायदेमंद होता है, हमारे बालों को नेचुरली काला भी करती है। kalonji जिसको ब्लैक सीड भी बोलते हैं, तो इसके बीज का सेवन तो सभी करते हैं। ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। बालों की कई समस्याओं को दूर करने में भी kalonji का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। ये बालों को झड़ने से रोकता है, बालों की ग्रोथ और रूसी दूर करने में और ड्राई हेयर है या फ्रीजी हेयर जैसे प्रॉब्लम्स होती है उनको दूर करने के लिए एक रामबाण उपाय है। इतना ही नहीं, अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो ये नेचुरली आपके बालों को काले करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आपको घर पर kalonji ऑयल तैयार करके बताने वाली हूँ। तो इसको कि किस तरह से इसको यूज़ करना है और किस तरह से ये आपके बालों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, नेचुरली बालों को काला करता है। अगर आपका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है तो ये ऑयल आपके लिए सबसे सेफ़ है। आपके स्कैल्प चाहे जैसा भी हो, ऑयली है, ड्राई है, तो ये ऑयल्स आपके लिए सबसे बेस्ट है और इसे तैयार करना भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से मैं ये ऑयल तैयार करती हूँ। kalonji ऑयल तैयार करने के लिए तो मैं यहाँ पर सबसे पहले लूँगी कोकोनट ऑयल। मैं यहाँ पर सिर्फ एक टाइम के लिए ही ऑयल तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो वन वीक तक ऑयल तैयार कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इस ऑयल को तैयार करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ सबसे पहले kalonji सीड, ब्लैक सीड भी इनको बोलते हैं। अचार मुरब्बे में डाली जाती है ये, बहुत इजीली आपको राशन शॉप में मिल जाते हैं ये बीज, या पंसारी की शॉप में भी मिल जाएंगे या आयुर्वेदिक शॉप में भी ये मिल जाती है। तो मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है kalonji बीज का। सेकंड में यहाँ पर ले रही हूँ fenugreek सीड, मेथी दाना एक चम्मच। थर्ड में ले रही हूँ यहाँ पर जिंजर, अदरक। मैंने यहाँ पर तीनों चीज़ों की क्वांटिटी कम रखी है सिर्फ एक बार ऑयल तैयार करने के लिए। अब इसके बाद एक मोटे तले का बर्तन गैस के ऊपर चढ़ा लेना है, गैस की फ्लेम कम रखनी है और इसमें अब ऐड करना है जो कोकोनट ऑयल रखा था हमने। ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम कम ही रहनी चाहिए क्योंकि ज़्यादा में ये ऑयल जो है जल भी सकता है। कोकोनट ऑयल के बाद अब इसमें ऐड करूँगी मैं मेथी दाना। मैंने यहाँ पर सिर्फ एक बड़ा चम्मच मेथी दाना का लिया है। अगर आप हफ्ते भर के लिए यूज़ करना चाहते हैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग तो उस हिसाब से आप इनकी क्वांटिटी डाल सकते हैं। kalonji के बीजों को भी अब इसी में ऐड करना है ऑयल में। अब इसको कंटिन्यू घुमाते रहना है ताकि ये जल ना जाए।
जब तक इन बीजों का कलर ऑयल में अच्छे से ना घुले, तब तक इसको अच्छे से घुमाते ही रहना है कंटिन्यू, थोड़ा टाइम लगेगा। आप देख सकते हैं ऑयल धीरे धीरे गर्म हो रहा है। जैसे ही ऑयल में उबाल आना स्टार्ट हो जाए, अब इसमें मैं ऐड करूँगी जिंजर। अब इसको अगेन दोबारा से इसको घुमाते रहना है। जिंजर भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जो हमारे टूटे हुए बाल होते हैं उनको ये दोबारा से उगाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। जो मेथी दाना और kalonji के बीज होते हैं, इनमें प्रोटीन, विटामिन और कई पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं ये दाने, जो कि बालों की जड़ों को मजबूत बनाते हैं, बालों को स्ट्रेट बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। और मेथी दाने में पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है, जो बालों की जल्दी सफ़ेद होने से बचाते हैं। तो चार से पाँच मिनट लग जाते हैं इस ऑयल को तैयार होने में। तो आपको इसको अच्छे से चलाते रहना है लगातार, ताकि ये जल ना जाए। आप देखोगे कि धीरे धीरे जो kalonji के बीज है और मेथी दाना के बीज है, उनका कलर धीरे धीरे चेंज होता है, डार्क ब्राउन होता जाएगा इनका कलर। तो आप देख सकते हैं अब ये रेडी हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को कर देना है बंद और अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट अब इसको छन्नी से इस ऑयल को छान लेना है। kalonji में पंद्रह एमिनो एसिड पाए जाते हैं जो बालों को हेल्दी बनाते हैं। ये बालों को कंडीशनिंग होती है इस इस ऑयल से, बाल झड़ना बंद होते हैं। साथ ही साथ इसमें iron, calcium, potassium, sodium, fibre भरपूर मात्रा में होता है। इसीलिए ये ऑयल आपके बालों के लिए किसी मैजिक से कम नहीं है। छान लेने के बाद अब आप देख सकते हो मैंने ऑयल अलग कर दिया है और बीजों को मैंने अलग कर दिया है। अब इस ऑयल को मैं ठंडा होने के लिए रखूँगी और इसको बिल्कुल ही ठंडा अपने बालों पर नहीं लगाना है, हल्का सा गुनगुना गर्म ही रहना चाहिए। तो आप देख सकते हैं magical hair growth oil ready हो चुका है। तो अब मैं इसको अपने बालों पर आपको लगाकर दिखाऊंगी। जो भी इंग्रेडिएंट इस ऑयल में ऐड किए हैं बिल्कुल भी स्मेल नहीं देते हैं ऑयल में, बहुत अच्छी खुशबू आती है इस ऑयल की तैयार होने के बाद।
तो इसी तरह से आप इस ऑयल को वन मंथ तक भी बनाकर रख सकते हैं स्टोर करके, बट रेमेडी हमेशा फ्रेश ही बनानी चाहिए या एक हफ्ते तक भी आप इसको बनाकर रख सकते हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना रखें। अगर आपको इंस्टेंट ये रेमेडी तैयार करनी है तो आप इन दोनों चीज़ों को जो fenugreek सीड और ये kalonji का बीज है, इन दोनों को पीस कर आप रख सकते हैं स्टोर करके। तो अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग जब भी चाहे आपको कोई रेमेडी बनानी है या ऑयल बनाना है तो आप फटाफट से तैयार कर सकते हैं। साथ ही साथ जो मैंने इसमें कोकोनट ऑयल ऐड किया है, तो आपको अगर कोकोनट ऑयल सूट नहीं करता है तो आप इसकी जगह पर सरसों का तेल ले सकते हैं या जो आपको सूट करता हो वो ऑयल ले सकते हैं, ऑयल ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल लिया है। तो इस ऑयल से आपके बालों की फ्रीजीनेस की समस्या भी दूर होगी, जो रूखे बाल है एकदम आपके चमकने लगते हैं आफ्टर हेयर वॉश। साथ ही साथ ये रेमेडी आपके बालों को हाइड्रेट रखेगी, बालों को प्रदूषण, स्टाइलिंग और हीटिंग ट्रीटमेंट के साइड इफ़ेक्ट से भी बचाती है ये रेमेडी। इसी तरह से हेयर वॉश से चार से पाँच घंटे पहले इस ऑयल को लगाना है बालों पर। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की ये वीडियो? वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.